राम रावण के दामाद थे तो लड़ाई क्यों हुई? जब राम रावण के दामाद थे, मतलब अपने ही दामाद से लड़ाई क्यों हुई? और सीता लक्ष्मण की बहना थी तो भौजाई क्यों हुई? राम की पत्नी अर्थात राम लक्ष्मण के भैया तो भौजाई हुई। राम रावण के दामाद थे तो लड़ाई क्यों हुई? और सीता लक्ष्मण की बहना थी तो भौजाई क्यों हुई? ये बहुत ही सुंदर प्रसंग है, रामायण से लिया गया है और इसको समझने के लिए हम लोगों को रामायण पर थोड़े से कुछ बिंदुओं पर बात करनी पड़ेगी। लेकिन मैं अपने मूल बिंदु पर आने से पहले मैं चाहता हूं कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी जाती है आपको समय पर उपलब्ध हो सके और आप उसको सुन सकें। तो एक बार की बात है कि लंका में अकाल पड़ गया था। जब अकाल पड़ गया था तो लंका में रावण और रावण के सभी सैनिक राक्षसगण ये सभी रहते थे। लेकिन राक्षसों का काम क्या होता है? धर्म पर विजय प्राप्त करना, धर्म पर विजय प्राप्त करना। और वे हमेशा क्या करते थे? ऋषियों को, जो अच्छे आदमी रहते थे उनको तंग करते थे, जितने भी धर्मी लोग रहते थे उनको बर्बाद करते थे। तो एक बार रावण जो है आतंक किया था और ऋषियों को मार करके उसका खून पीना स्टार्ट कर दिया था। रावण ऋषियों को, जो भी ऋषि मुनि यज्ञ का काम कर रहे थे उनको पकड़ता और जो है उनका खून पीना शुरू कर दिया था। लेकिन एक बार वो घड़ा लेकर के गया, घड़ा, और उस घड़े में ऋषियों का खून जो है एकत्रित करना शुरू किया। सप्त ऋषि, सात ऋषि मिलकर के यज्ञ कर रहे थे। उन सातों ऋषियों को मार करके उन सातों ऋषियों का जो खून है उस घड़े में इकट्ठा कर लिया और घर पर ले गया। उसकी पत्नी मंदोदरी थी, पूछी कि प्रियवर इसमें है क्या? तो उसमें रावण ने कहा कि इसमें जहर है, जहर, इसको कोई खोल के देखना मत, कोई पीना मत। लेकिन एक बार जो है रावण कहीं बाहर गए हुए थे, मंदोदरी परेशान होकर के सोची क्यों ना मैं जहर कोई पी लेती हूँ, खत्म हो जाऊंगी, कहानी खत्म हो जाएगा। और मंदोदरी उस घड़े को गई, देखी आखिर इसमें अगर जहर है तो क्यों ना मैं ही पी लेती हूँ, खत्म हो जाएगा। और जब कोई चीज़ घर में यदि छुपा कर के रख दी जाती है तो जो औरतें होती हैं उनको संतोष नहीं होता है। वैसे मंदोदरी को भी ना संतोष होता था क्योंकि रावण ने मना किया था। मंदोदरी ने जब उस घड़े को देखा तो उसमें खून था और गुस्से में आकर के उसमें से थोड़ा सा खून जो है पी ली थी।
और थोड़ा सा खून पीने के वजह से उस मंदोदरी का गर्भ ठहर गया था। मंदोदरी का गर्भ ठहर गया था। अभी गर्भ जो है ज्यादा दिनों का नहीं हुआ था। रावण कुछ दिनों बाद आता है तो मंदोदरी अपने पति रावण से कहती कि सुना है मैंने कि जब आप जोर से गरजते हैं तो औरतों के गर्भ गिर जाते हैं, ठहरा हुआ गर्भ गर्भ जो है गिर जाते हैं। तो रावण का इसमें कौन सी बड़ी बात है, हाँ जब मैं चिल्लाता हूँ, जब मैं गरजता हूँ तो औरतों के गर्भ गिर जाते हैं। मंदोदरी ने कहा कि मेरे को विश्वास ना हो रहा है, एक बार आप गर्ज के दिखाइए। रावण वहां पर जोर से गरजता है और मंदोदरी का गर्भ जो ठहरा हुआ रहता है गिर जाता है। और मंदोदरी जो गर्भ गिरता है उसी गर्भ को ले जा करके फिर से उस घड़े में रख देती है। किसी आदमी ने कहा, कोई जो बहुत बड़े जो दैत्य गुरु थे, जो रावण के गुरु थे, उन्होंने कहा कि देखो अपने राज्य को अकाल से मुक्त करने के लिए जो तुम घड़ा में सप्तऋषियों का खून रखे हो उसको दूर ले जाकर किसी दूसरे राज्य के यहाँ तुम उसको गाड़ और जमीन में धंसा देना। तो रावण सोचा कि दूर मिथिला नगरी है, वहाँ के राजा राजा जनक है, उनके नगर जो बड़ी धन संपदा बड़ी सुख शांति से है, मैं उनके नगर में ले चलता हूँ, धंसा देता हूँ। रावण ले जा करके उस घड़े को वहां पर राजा जनक मिथिला में धंसा देता है। अब वहां की हालत खराब हो जाती है, अकाल वहां पर पड़ जाते हैं। तो राजा जनक ने एक यज्ञ कराया था और उस यज्ञ के उपरांत उन्होंने हल चलाया। और जब हल चलाया तो जो हल का सीप होता है, सीप, उस सीप से घड़ा टकरा गया। और जैसे सीप से घड़ा टकरा गया और घड़ा फूट गया तो एक जो है रोती हुई बच्ची का आवाज सुनाई दिया और राजा जनक ने उस बच्ची को उठाया और वही उनका नाम जो है सीता हुआ, क्योंकि वो उनका सीप से टकरा करके उनका घड़ा फूट गया, इस कारण से उनका जन्म जो है सीता। तो वहां पर जो है जो है सीता का जन्म होता है। इस कारण से सीता जो है मंदोदरी के गर्भ से निकली हुई थी, इस कारण से रावण की पुत्री हुई। और जब रावण की पुत्री हुई तो सीता का विवाह जो है राम के साथ हुआ था। सीता का विवाह राम के साथ हुआ था, इस कारण से राम रावण के दामाद हुए। लड़ाई इसलिए हुआ था कि जब सीता को स्वयंवर में रावण ने देखा तो कहा ये तो मेरे कुल का नाश करने के लिए आई है।
ये तो मेरे कुल का नाश करने के लिए, क्यों ना मैं इसी को उठा लेता हूं, जब रहेगी नहीं तो कुल का नाश करेगी नहीं। इस कारण से रावण ने सीता का हरण किया था और राम ने अधर्म पर विजय प्राप्त करने के, क्योंकि रावण बहुत ही बड़ा अधर्मी था, नॉलेज उसके पास ज्ञान बहुत अधिक था, लेकिन रावण अधर्मी था। राम ने अधर्म पर विजय प्राप्त की रावण को मार करके, तो राम और रावण में लड़ाई हुई। लेकिन रह गई बात, राम रावण के दामाद थे तो लड़ाई क्यों हुई, इसका आंसर आपको मिल गया। लेकिन सीता लक्ष्मण की बहना थी तो सीता लक्ष्मण की बहना कैसे हुई? सीता लक्ष्मण की बहना कैसे हुई? ये भी हमको पता है कि लक्ष्मण जो है शेषनाग के अवतार है और राम जो है भगवान विष्णु के अवतार है। तो शेषनाग के सहस्रों फन हैं, बहुत सारे फन हैं। तो एक बार की बात हुई कि शेषनाग के सहस्रों फन में से एक फन सुलोचना पर बुरी नजर से देखने लगा। सुलोचना जो शेषनाग की पुत्री लगती थी, तो शेषनाग का एक फन सुलोचना पर बहुत बुरी नजर से देखने लगा, जो पुत्री के समान थी। तो शेषनाग को गुस्सा में आ करके जिस फन ने बुरी नजर से देखा था उस फन को काट करके अलग कर दिया, निकाल करके फेंक दिया। और वह फन जो है मेघनाथ है। वह फन जो बुरी नजर से देखा था वह फन कौन है? मेघनाथ है। अब उनके फन से ही हुआ था, तो इस कारण से जो है मेघनाथ वो लक्ष्मण के भाई हुए और सीता मेघनाथ की बहना हुई। सीता मेघनाथ की बहना हुई, तो मेघनाथ और लक्ष्मण दोनों भाई हुए, तो हम सीता भी लक्ष्मण की बहन हुई, तो सीता बहन की हुई। सीता लक्ष्मण की क्या हुई? बहन हुई। और सीता का विवाह जो राम के साथ हुआ था, जिसकी वजह से वह भौजाई हुई। तो मैं आशा करता हूं कि आपका जो भी प्रश्न था उसका उत्तर आपको सही से मिल गया हो, और यदि अच्छा लगा हो तो कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें, ताकि हमें भी पता चले आपको कैसा लगा।